सारी अपडेट्स इनको रहती है। आ, सर अपनी ज़बान से बताइए।
Thank you very much Irfan भाई, जो आपने इस लायक समझा कि कुछ सवाल पूछ सके। लेकिन रही बात इस टूर्नामेंट की, सबको पता है लास्ट टाइम पे जो नाइट हुआ था उससे बेहतर तरीके से ये टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज हुआ है। ज़बरदस्त अब चार दिनों से ये टूर्नामेंट चलते हुए आ रहा है। हर लोगों को, पूरे सोसाइटी को मज़ा आ रहा है। लाइट का अरेंजमेंट है, जर्सी खूबसूरत है, सब लोगों ने अहम योगदान अदा किया है इस टूर्नामेंट को कामयाब बनाने में। देखिए, मैं तो आपको एक बात बोलता हूँ, टूर्नामेंट किसी ने भी रखा, किस लिए किसी लिए भी रखा, आप ये देखो उसके पीछे की उसकी मेहनत देखो और जितना हो सकते आप उसकी तारीफ़ करो, क्योंकि वो सबके लिए तो नहीं अच्छा कर सकता है, लेकिन कुछ लोगों के लिए तो अच्छा किया ही होगा प्रोग्राम रखकर। तो आप वो चीज़ देखिए, उसकी उसमें जो खामियां है वो खामियां मत देखिए, उसमें जो खूबियां है वो लोगों को बयान कीजिए, क्योंकि टूर्नामेंट रखना, अरेंजमेंट करना ये बहुत आसान नहीं होता। बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं, बहुत तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है, उसके बाद जाकर एक टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज होता है। तो बराए मेहरबानी इस चीज़ का ख्याल रखें कि इस टूर्नामेंट का, हाँ ठीक है, ये बहुत कमेंट्स हो सकता है कि सारे चीता कैम्प वाले भी खेलते तो अच्छा होता, ठीक है, इंशाल्लाह इनसे वो बात भी हुई है, अगले साल जब ये लोग रखेंगे तो उस बारे में ध्यान भी रखेंगे, एक दिन जो है पूरे चीता कैम्प वाले को भी खिलाया जाए। लेकिन फ़िलहाल जो टूर्नामेंट चल रहा है एसपीएल का, तो जितना हो सकता है आप उसके बारे में अच्छा बोले।
देखिए, जो बात आपने बताई है तो ये महज एक तबके का गेम रखना ये पहली बार नहीं है। बालाजी प्रीमियर लीग से शुरू हुआ था जहाँ पे महज जी खेलता है, जे खेलता है। डीई प्रीमियर लीग शुरू हुआ जहाँ पे महज डी खेलता है, ई खेलता है। तो थोड़ा बहुत इनको भी मिलना चाहिए ना, थोड़ा मतलब फेवर इनके भी हक में आना चाहिए। तो सही है, कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इस तबके को भी खेलने का हक है। और इतनी ज़्यादा जो जो पार्टिसिपेशन आई है, जितने बड़े बड़े प्लेयर्स निकल रहे हैं, हमें अगर एसपीएल नहीं होता तो शायद समझ नहीं आता कि ये खिलाड़ी भी जो है खेलता है क्रिकेट, वरना इन सभी को इतने दिनों तक, इतने सालों तक नज़रअंदाज किया गया था।
नहीं, बिल्कुल सही बात है आपकी। जो एरिया प्रीमियर लीग होता है, बहुत से टाइम पे देखिए बहुत नौजवान बच्चे लोग रहते हैं, उसको नहीं मिलता है खेलने के लिए। इसमें क्या होता है, आप जिन लोगों को ये साल आप देखते रहोगे, हो सकता है कि पूरा साल आप देखते नहीं हो खेलने के लिए। तो हर किसी का ये अरमान है, यार मैं भी लाइव में जाऊँ, मैं भी बॉलिंग करूँ, मैं भी बैटिंग करूँ, ठीक है। नॉर्मली वो ग्यारह में अपनी टीम से जो एरिया वाली रहती है उसमें जगह नहीं बना पाते, लेकिन जब एरिया का प्रीमियर लीग होता है तो यकीनन वो जगह भी बनाते हैं और अच्छा भी खेलते हैं। तो इस तरह की चीज़ें होना भी चाहिए यार। जितना ही मैं बोल रहा हूँ ना आपको, जितना अच्छा हो सके, जितना सपोर्ट कर सके आप लोग कीजिए।
और हमेशा मैं इस सवाल के बगैर आपको जाने देता नहीं हूँ मिस्टर PRESIDENT। तो मेरा अगेन आखिरी सवाल यही है कि चीता कैंप के जितने भी स्पोर्ट्स लवर हैं, जितने नौजवान हैं, उनके लिए बीइंग अ PRESIDENT एक इम्पॉर्टेंट मैसेज।
जितने भी क्रिकेट लवर है, उनके लिए तो एक ही मैसेज है। देखिए भाई, अगर आप देखोगे चीता कैंप का जो क्रिकेट है, वो नॉर्मली तीन से चार महीना अपने पीक पर रहता है। ठीक है, उसके बाद रमज़ान आते हैं, चार पाँच महीने बारिश के रहते हैं। तो बारिश में जो टूर्नामेंट्स होते हैं, ठीक है, वो वीकली एक खेलने के बेसिस पे होता है, उसको प्रॉपर टूर्नामेंट का दर्जा आप नहीं दे सकते। तो चार पाँच महीने आपको मिलते हैं, जब मैदान पर आप खेलने आते हो तो इस बात का ख्याल रख कर आओ कि जो टूर्नामेंट रखा है, उसको आप अपनी तरीके से जितनी मदद कर सकते हो करो, क्योंकि आप जो बदतमीज़ी से खेलते हो, क्योंकि टूर्नामेंट वो इसीलिए रखता है कि इसमें नशे से दूर रहा जाए। स्पोर्ट्स में आप इतना मतलब एक्टिविटी जो करते हो, इसमें तो इसके लिए ये है कि नशे से आप दूर रहे। तो मेरी यही रहेगी कि आप नशे को साइड में रखते हुए स्पोर्ट्स पे ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करें, क्योंकि अगर आप देखो सौ लोग अगर इस मैच में खेलोगे तो वो सौ लोगों को ये ख्याल आएगा, यार मैं नशा कर रहा हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा भाग नहीं पा रहा हूँ। और उस सौ लोगों में अगर एक बंदा भी अपने नशे को छोड़ देता है तो वो अपने लिए बेनिफिट है, वो माइनस नहीं है। और कोई भी स्पोर्ट्स, कोई भी प्रोग्राम से अगर एक बंदा भी सुधरता है तो उसके लिए बहुत अच्छी बात है। तो और उसका टूर्नामेंट रखने का जो मेन मकसद होता है वो कामयाब हो जाता है। तो मैं पूरे स्पोर्ट्स लवर के लिए ये करूँगा कि स्पोर्ट्स के लिए स्पोर्ट्स का जो दर्जा है चीता क्या में उसको देखने वाला कोई नहीं है। काफ़ी नीचे ग्राफ जाता जा रहा है, खेलने के लिए चीज़ें नहीं है। तो जितना हो सके स्पोर्ट्स को और क्रिकेट को सपोर्ट कीजिए मेरे भाइयों।
बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर PRESIDENT। देखिए बहुत ही इम्पोर्टेंट ये जो मैसेज दिया है आपने कि जितने लोग पार्टिसिपेट करते हैं वो ये जब उनको एहसास होता है कि उनसे भागा नहीं जा रहा है, दौड़ा नहीं जा रहा है, तो अगर उसमें से कुछ भी निकल कर ये रियलाइज़ करते हैं कि ठीक है मुझे अभी अपनी फिजिक पे ध्यान देने की ज़रूरत है, अपने हेल्थ पे ध्यान देने की ज़रूरत है, वो नशे से दूर हो सकता है। क्या सोच है आपकी, माशाल्लाह। अब हम चलते हैं हमारे TREASURER की तरफ, मिस्टर IRFAN SHAIKH जो हमारे साथ है। ये चीता camp sports and welfare association के TREASURER हैं, यानी कि ख़जाना संभालने वाला। अब मैं इनसे ये जानना चाहूँगा, इरफान भाई आप ये बताएं कि ये जो SPL चल रहा है इस सीज़न में ख़जाना कहने लायक क्या-क्या चीज़ें हैं?
बहुत शुक्रिया इरफान भाई। सबसे पहले पूरी SPL की टीम जो है, पूरी कम, कमेटी जो SPL की है, उसको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद, क्योंकि एक ऐसा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ करना ये खुद में एक बड़ी, बहुत बड़ी बात है कि बच्चों के लिए और अपने एरिया प्रीमियर लीग के लिए ऐसी कारकर्दगी करना, ये जो लाइट्स का इंतज़ाम है, ये जो खूबसूरत स्टेज बना हुआ है, मैन ऑफ द मैच दिया जा रहा है हर मैच में बेहतरीन तरीके से, और टी शर्ट, जर्सी, सारी चीज़ें एक बेहतरीन तरीके से वेल ऑर्गेनाइज किया हुआ ये टूर्नामेंट। बेहतरीन कमेंटेटर है इरफान भाई है, कासिम भाई है, अंपायर है, सब चीज़ों को देखते हुए जो एक वेल ऑर्गेनाइज प्रोग्राम यहाँ पर जो रखा है SPL की कमेटी ने, तो उनके बेहद शुक्रगुजार हैं हम, और थैंक यू सो मच यहाँ पर बुलाने के लिए और इज़्ज़त देने के लिए।
और एक और चीज़ इरफान भाई, क्योंकि आप एक उम्दा सोशल वर्कर भी है, काफ़ी ज़्यादा सोशल वर्क का काम आपने किया है, आप कर भी रहे हैं तो कोई रीसेंट काम आपने अपने अंडर लिया है जो हो सकता है कि चिताकिम की आवाम को आगे फ़ायदा देगी?
देखिए सर, बहुत सारे ऐसे काम हैं जो चीता कैम्प में थोड़ी सी तालीम की कमी होने की वजह से लोग जो है उससे दूर है। रिसेंटली हम लोगों ने अभी रेशन कार्ड का जो काम है, जो घरों में रेशन कार्ड नहीं है उनके लिए शुरू किया है। दूसरा है आधार कार्ड का जो काम है, आधार कार्ड का और पैन कार्ड वगैरह का, ये जो जो काम है डॉक्यूमेंटेशन का, ये चीज़ों को अभी हमने स्पेशल तवज्जो दी है और ये हमारी ऑफिस से काम किया भी जा रहा है। चीता कैम्प क्रिकेट कमेटी की जानिब से ऐसे और भी ऑर्गेनाइज़ करेंगे हम लोग कैंप वगैरह, जिसमें आधार कार्ड और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ खेल, नशा, ये सारी चीज़ों को छोड़ते हुए हम लोग एक और एक चीज़ पर जाएंगे इंशाल्लाह कमेटी की जानिब से। एक बहुत बड़ा जॉब फेयर हम लोग कमेटी की जानिब से यहाँ पे इस एसएससी ग्राउंड में इंशाल्लाह ऑर्गेनाइज़ करेंगे।
Thank you so much Irfan भाई। और एक आखिरी सवाल मैं मिस्टर PRESIDENT से करना चाहूँगा। देखिए, इसके बाद आवाज़ आलम आना है, उसके बाद खलीफा टूर्नामेंट आना है और ज़ाहिर बात है खलीफा के करता धरता और सब कुछ आप ही हैं, तो जिस तरीके से अब एक चीता कैंप के स्पोर्ट्स का, क्रिकेट का कद बढ़ता जा रहा है, कोई आपके टूर्नामेंट के बारे में एक एक्स फैक्टर जो आप इंट्रोड्यूस करने वाले हैं चीता कैंप के लोगों से?
नेक्स्ट फैक्टर जो है वो टूर्नामेंट के टाइम पे अगर बताऊंगा तो बेहतर रहेगा, ठीक है। अ, अभी तो बैक टू बैक टूर्नामेंट है, तीन चार महीने, दो तीन महीने बैक टू बैक टूर्नामेंट हो गया और वही पीक टाइम है, उसके बाद तो नहीं मिलता है। लोगों की सोच ये होती है कि ये तो यहाँ लगातार प्रोग्राम्स होते हैं, ऐसा नहीं है। तीन से चार महीने होते वो दिखने में आता है, उसके बाद तो ये मैदान सन्नाटा रहता है, कभी मैदान में कीचड़ रहता है, ठीक है। अभी मैं आपको बता रहा हूँ, सना मैडम भी दो महीना दो दिन पहले आए थे, तो करबला का एक टीएससी प्रीमियर लीग भी वहाँ चिरेश्वर में हुआ था, तो उनको बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है जब करबला में वो खेलते हैं, ठीक है। वहाँ जब वो खेला, अ, उन कई चार पांच बच्चे या दस बारह बच्चे भी अगर शाम में खेलते हैं तो उनको रोका जाता है उधर। तो उसके ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने यही किया है कि उनसे भी बात की है, किसी तरह से वो मैदान को थोड़ा सा डेवलप किया जाए, वहाँ जो लोग दिक्कतें पैदा कर रहे हैं उनको भी रोका जाए, उस, अ, वहाँ जो नशा बेच रहे हैं वो लोग खेलने नहीं दिया जा रहा है, तो उस बारे में भी गहरी सोच रखा जाए। तो चीता कैंप स्पोर्ट्स वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से हमने बात भी रखी है और मुलाकात भी करेंगे, उस बारे में चर्चा भी करेंगे और किसी तरह से करबला का जो मैदान है वो किस तरह से डेवलप होता है तो वो उसके लिए हम लोग कोशिश करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया और हम ज़रूर कोशिश करेंगे कि आपने ये जो बात रखी है इस पर कार्रवाई भी हो। और ये देखिए, ये एक पर्सनल रिक्वेस्ट था मिस्टर PRESIDENT आपसे, क्योंकि जब आप कहते हैं तो चीता कैंप की आवाम पर, चीता कैंप के स्पोर्ट्स पर प्रभाव पड़ता है।
चौदह।
सात विकेट हुआ है।
प्रभाव पड़ता है। तो Ysports ये चाह रही थी कि आप अपने अंदाज में एक बार Ysports को शाउट आउट दे दें।
भाई, मैं एक बात बोलूँ, Ysports का तो कोई जवाब ही नहीं है। जिस तरीके से वो लाइव करते हैं, खूबसूरती है, क्लियर दिखता है, जिस तरह से जो दो कैमरे होते हैं, बैटिंग कवर होती है, कीपिंग कवर होता है, पूरा ऑल ओवर मैदान कवर होता है, बॉल कवर होता है, तो हर कोई जब Ysports में क्रिकेट देखता है तो वो यही बोलता है क्या क्लैरिटी है यार। तो हर किसी को ये लगता है कि यार हम भी Ysports से करवाए बोल के। और एक बात मैं आपको बताता हूँ इरफान भाई, ये मैं दिल से बोलता हूँ, कासिम भाई तो अभी अभी आए हैं, ठीक है, बहुत अच्छी कमेंट्री कर रहे हैं, लेकिन कोई भी लाइव टेलीकास्ट बिना आपकी आवाज़ के अधूरा है, ये मान लीजिए। क्योंकि देखो कैसा होता है ना, स्पोर्ट्स मैदान के अंदर कोई क्रिकेटर खेलता है ना तो उसको एक ज़रूरत होती है, उसका भी नाम चर्चा में आए, उसकी तारीफ़ें हो, तो जो बखूबी आप वो बारीकी से देखते हो ना, उसमें जो अंदर खेलने वाले को एक अलग ही कॉन्फिडेंस आता है। तो आपकी कमेंट्री के बगैर भी हर लाइव अधूरा है। और Ysports एक बेहतरीन चैनल है, जिस किसी को भी आप देख रहे हैं उसको सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इवेंट्स लाइव Ysports में कराने की कोशिश करें।
बहुत बहुत शुक्रिया।